हेलो फ्रेंड्स, हर कोई चाहता है कि वो कार जब शोरूम से लेके आता है जैसी चमकती हुई, वैसे ही उसकी लॉन्ग लास्टिंग चमक बरकरार रहे। चमक बरकरार रहे उसके लिए कुछ टिप्स हैं जो मैं दूंगा। अगर आप उसको अप्लाई करते हैं तो आपकी कार हमेशा वैसे ही चमकती रहेगी जैसे आप लेके आए थे। ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं आपके car Cleaning के तरीके पे। इंटीरियर क्लीन करने के लिए क्या प्रिकॉशंस रखने हैं और आपके पेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करना है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करूंगा अपनी वीडियो में। तो आज मैं कर रहा हूँ कार वॉशिंग। सबसे पहले मैंने क्या किया, इसके ऊपर एक पानी लगा के रख लिया, ऊपर से क्लीनिंग कर ली। अब देखिए मैंने क्या अप्लाई किया यहाँ पे, शैम्पू। शैम्पू का यूज़ करना है, ऑटोमोटिव शैम्पू, अच्छी क्वालिटी का शैम्पू यूज़ कीजिए, कभी भी डिटर्जेंट वगैरह का यूज़ मत कीजिए। कई लोग डिटर्जेंट यूज़ कर लेते हैं, कुछ भी यूज़ कर लेते हैं, हार्ड चीज़ सोल्यूशन यूज़ कर लेते हैं। वॉश करने के लिए कपड़ा कौन सा चाहिए, माइक्रोफाइबर टॉवल, बनियाइन या फिर कोई और सूती कपड़ा, कॉटन का कपड़ा, कुछ भी ऐसा अप्लाई मत कीजिए अगर आपको आपकी कार की शाइनिंग लॉन्ग लास्टिंग चाहिए तो। मैंने क्या किया, देखिए माइक्रोफाइबर टॉवल लिया और इससे अप्लाई करना शुरू किया। ज़रूरी नहीं कि आप इसी तरह से अप्लाई करें, फोम से भी कर सकते हैं, लेकिन हाँ फोम से वो क्लीनिंग नहीं आएगी जो आपकी इस तरह से आएगी। इस तरह से आप अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। पॉइंट नंबर दो, आप याद रखिए जब कहीं भी आपको स्पॉट्स दिखते हैं, निशान दिखते हैं, जैसे कि इस गाड़ी में टेप के निशान हैं, कोलतार के निशान हैं, इस निशान को आप देखिए मैंने नाखून से छुड़ाने की कोशिश नहीं की या कोई ज़्यादा कोशिश नहीं की, मैंने सिर्फ इसके ऊपर शैम्पू किया और उसको वैसे ही छोड़ दिया। क्लीनिंग करते समय याद रखेंगे गाड़ी को शेड में वॉश कीजिए, ठंडी जगह पे वॉश कीजिए। डायरेक्ट सनलाइट में गाड़ी खड़ी है, अवॉइड कीजिए वहाँ पे वॉश करना। डायरेक्ट सनलाइट में क्या होता है, आपके ग्लास वगैरह जो है ये चटक सकते हैं। और मेरे साथ एक बार हुआ भी ऐसा है कि इसकी विंडशील्ड चटक गई गाड़ी की। मैंने क्या किया, डायरेक्ट पानी डाल दिया उसके ऊपर। तो कभी भी आप देखिए पाइप से गाड़ी को वॉश कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कि पाइप लिया आपने सीधे शीशे पे डालना शुरू किया, इस चीज़ को अवॉइड कीजिए कभी भी। क्लीनिंग करने के लिए ये जो टिप्स हैं ये अब बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके जो क्रोम फिनिश एरिया है, क्रोम फिनिश एरिया पे कभी भी डस्टी कपड़ा मत लगाइए। क्लीन कर लिया आपने, देखिए शैम्पू किया, शैम्पू करने के बाद सिंपल इसको पानी से वॉश कीजिए। पानी से वॉश कीजिए, ये भी ध्यान रखिए कि पानी आपका साफ पानी से आपको वॉश करना है, गंदा पानी का इसमें इस्तेमाल नहीं करना है। साफ पानी से देखिए मैंने पूरा वॉश किया, हाफ बॉडी मैंने पहले शैम्पू किया, हाफ बॉडी बाद में किया। टायर के ऊपर का एरिया, टायर के नीचे का एरिया, समझ रहे हैं आप? यानी कि शैम्पू जब किया मैंने तो ऊपर की बॉडी को पहले किया, नीचे की बॉडी को बाद में किया। और इसको पूरा वॉश करने के बाद ज़रूरी है कि इसको ड्राई करना। कभी भी गाड़ी को ऐसे छोड़ मत दीजिए। ऐसा भी होता है कि हमने वॉश किया गाड़ी को ऐसे ही सूखने छोड़ देते हैं, कभी नहीं। टावल लीजिए, बड़ा टावल लीजिए, कोशिश कीजिए कि जल्दी से जल्दी गाड़ी को सुखाया जाए। अदरवाइज क्या होता है कि जो पानी है ये पानी इसके ऊपर सूख जाता है, सूखने के बाद शीशे के ऊपर आपको वो मार्क्स दिखने लगेंगे, निशान दिखेंगे, लेकिन पेंट पे ऐसे निशान नहीं दिखेंगे। वो धीरे धीरे पेंट की शाइनिंग को खत्म करता रहेगा, उसके ऊपर एक पीलापन सा आता रहता है। तो जब भी गाड़ी को वॉश कीजिए, वॉश करने के बाद तुरंत उसको साफ कीजिए बड़े टावल से। देखिए मैंने यहाँ बड़ा टावल लिया है और माइक्रोफाइबर टॉवल है हाई GSM का।
एक बार मैंने ये अप्लाई किया, पूरी गाड़ी को सुखाने के लिए इनफ है, इसको निचोड़ने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी। एक बार में पूरी गाड़ी इससे आप क्लीन कर सकते हैं। क्लीन करने के बाद माइक्रोफाइबर टॉवल जो है इसको वॉश करके आप रख लीजिए। हाँ, लेकिन हाँ ये बात याद रखिए, वॉश करते करते एक टाइम ऐसा होता है कि इसकी लाइफ खत्म हो जाती है। आप ये मत कीजिए कि सैंड पेपर की तरह हो गया माइक्रोफाइबर टॉवल फिर भी आप उसको यूज़ कर रहे हैं, तो फिर उसका मैं आपको चेंज कर दीजिए। वॉशिंग के बाद वैक्स पॉलिश का यूज़ कीजिए। वैक्स पॉलिश से क्या होगा कि आपकी गाड़ी में स्क्रैच आने के चांसेस कम होंगे। ये तो थी ऊपर की बात। इंटीरियर क्लीन करने के लिए देखिए आजकल कोविड चल रहा है, तो हम लोग इस तरह से सैनिटाइजर का यूज़ करते हैं अपने हाथ के लिए और इसी को अप्लाई कर देते हैं स्टेयरिंग पे या अपनी कार पे। लेकिन इससे क्या होता है कि ये देखिए जो मोनोग्राम लगे हैं, क्रोम फिनिश है, कई बार डैशबोर्ड के पार्ट्स वगैरह हैं, ये सारे इससे डैमेज हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं इसका तो यूज़ नहीं करूँगा, यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा माइक्रोबल कार क्लीनर का। ये ऑटोग्लेज का क्लीनर लिया है मैंने और इस क्लीनर से फ़ायदा ये है कि ये डिसइनफेक्ट भी करता है, यानी कि डिसइनफेक्ट करेगा, वायरस को ट्रांसमिट होने से रोकता है। ये गियर लीवर वगैरह जितने भी हैं इन सब पे मैं इसको अप्लाई करूंगा। अप्लाई कैसे करूंगा, देखिए मैंने एक लिया स्प्रे can empty, खाली था ये, इसमें मैंने थोड़ा सा ये केमिकल डाल दिया। केमिकल डालने के बाद इसको मैंने टाइट किया। अब सिंपल मैं स्प्रे से यूज़ करूंगा, स्प्रे लूंगा इस पे माइक्रोफाइबर टॉवल पे इस तरह से, और सिंपल मैंने क्या किया, गियर लीवर को डिसइनफेक्ट किया। डिसइनफेक्ट प्लस क्लीनिंग दोनों चीज़ें एक ही साथ हो जाती हैं। स्विचेस वगैरह हैं, ये देखिए जितने भी स्विच हैं, ये वाइपर स्विच हो गया, हॉर्न के स्विच हो गए, जितने भी स्विच हैं, स्टार्ट बटन हो गया, इन सारी चीज़ों को डिसइनफेक्ट करना है पहले इससे। मैं कर रहा हूँ इस वजह से क्योंकि हो सकता है कि जो दूसरा बंदे ने कभी इसको ड्राइव किया तो उसके हाथ में कुछ रहा हो या फिर मेरे हाथ में कुछ रहा हो, किसी और तक ट्रांसमिट ना हो। तो इस वजह से पूरे अच्छे से मैंने किया और डैशबोर्ड को इससे मैं क्लीन कर रहा हूँ। प्लस क्लीनर का भी काम है इसका। क्लीनिंग इससे अच्छी होती है। इसके बाद ऐसा लगता है कि आपको पॉलिश अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इसको यूज़ किया, अपनी और गाड़ियों में भी इसको यूज़ किया, तो इसको लगाने के बाद ऐसा लगता है कि साहब पॉलिश नहीं भी करते हैं तो ऐसा चलेगा। ये देखिए, और एक चीज़, पियानो फिनिश जो एरिया है, पियानो फिनिश एरिया को आपको क्लीन करने के लिए सावधानी रखनी है इससे ज़्यादा। पहली चीज़ तो माइक्रोफाइबर टॉवल का ही यूज़ करेंगे, किसी भी और कपड़े का नहीं। स्मूथ कपड़ा आपको दिख रहा है, बहुत सारे दिखेंगे, कॉटन है, साफ दिख रहा है, मुलायम दिख रहा है, लेकिन आप उस लॉजिक को नहीं समझ रहे, मुलायम है लेकिन वो डस्ट ट्रैप नहीं करेगा। अब जितना भी आपके कार में एरिया है पियानो फिनिश, पियानो फिनिश में कह रहा हूँ इस चीज़ को जो बिल्कुल ज़्यादा शाइनिंग है, आपको बिल्कुल क्लियर दिख रही है, वहाँ पे मैं यूज़ करूँगा हाई GSM का माइक्रोफाइबर टॉवल। कोशिश आपकी ये रहे कि बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। इंटीरियर क्लीन करने के लिए अलग टॉवल रखिए, बाहर से क्लीन करने के लिए अलग टॉवल रखिए। ये मैंने लिया हाई GSM का। हाई GSM का लेने से फ़ायदा ये है कि ये जो आपको पियानो फिनिश दिख रहा है, इसके ऊपर आप हल्का सा भी कोई चीज़ लगाएंगे तो आप ध्यान से देखेंगे तो आपको स्क्रैच इसमें दिखने लगेगी। तो इसके ऊपर स्क्रैच ना आए, इस वजह से हमने क्या किया कि यहाँ पे टॉवल लिया और इस टॉवल पे यही ऑटो क्लीनर जो है मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ। डिसइनफेक्ट प्लस क्लीनिंग दोनों काम एक साथ। देखिए इससे मैंने क्लीन किया इसको इस तरह से।
ये चीज़ याद रखिए कि आपको देखने में लग रहा है कि नहीं जी हो जाएगा, कुछ नहीं दिखा। कभी आप ऐसा कीजिए, किसी और कपड़े से, डस्ट वाले कपड़े से एक बार साफ कर दीजिए और फिर देखिए ध्यान से, आप देखेंगे कि वहाँ पे माइनर माइनर से आपको स्क्रैचेस दिखने शुरू हो जाएंगे और वो उसकी शाइनिंग को धीरे धीरे कम कर रहे हैं। और अगर आप माइक्रोफाइबर टॉवल यूज़ कर रहे हैं तो यूज़ करने के बाद उसको वॉश करके रखिए, वॉश करके दोबारा फिर यूज़ कीजिए। लेकिन हाँ, जब देखिए कि वो ख़राब हो गया है, उसके रोएं बिल्कुल ख़त्म हो गए, तब उसको हटा के चेंज कर दीजिए। और फाइनली गाड़ी साफ हो गई है। कुछ कोलतार के निशान इसके ऊपर थे जो मैंने छुड़ाने के लिए अलग से एक वीडियो बनाई है, ऊपर आई बटन में फ्लैश हो जाएगी, वहां से आप देख लीजिएगा। ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.